Hello and welcome friends, Google sheet सीखने की इस सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं। और आज की ये वीडियो Google sheet के Google sheet में खास क्या है, क्या सीखने वाले हैं, आइए आपको बताता हूं। देखिए यहां पर देख सकते हैं, ये इसे मैंने पॉपुलेशन नाम दिया है, ये जो sheet है इसे पॉपुलेशन नाम दिया और इसको भी एक नाम दे देता हूं। यहाँ पे राइट क्लिक करता हूं, यहाँ रीनेम पे चला जाता हूं और यहाँ पे लिंक नाम दे देता हूं, क्योंकि इस sheet को हम लिंक कराने वाले हैं पॉपुलेशन से। तो अभी यहाँ पर नाम आपको पॉपुलेशन दिख रहा है। यहाँ पर हम चाहते हैं कि टोटल यहाँ पर नजर आए और यहाँ पर अगर मैं टोटल में कुछ चेंज करता हूँ तो यहाँ पर भी चेंज हो जाए। तो ये बहुत आसान है। पहले तो इस sheet को मैंने पॉपुलेशन नाम दिया है, तो यहाँ पर आपको is equal to का साइन लगाना है, यहाँ पर लिखना है पॉपुलेशन, तो सेम नाम आप दे दीजिए पॉपुलेशन कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, एक्सक्लेमेशन लगाना है। ये एक्सक्लेमेशन लगा दिया। अब यहाँ पॉपुलेशन वाली टेबल पे आता हूँ, sheet पे आता हूँ और यहाँ पर देखेंगे कि ये कॉलम नेम है C और रो नेम है 12, क्योंकि ये टोटल हमने यहीं पे तो किया हुआ है, तो C12 यहाँ पे लिखना है। आपको क्या लिखना है, C12 लिखना है। तो यहाँ पर फॉर्मूले को F2 press करके एडिट करता हूँ और यहाँ लिखता हूँ C12, ठीक है। तो ये C12 लिख दीजिए, ऊपर आपको आंसर दिखाई पड़ रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका रिजल्ट आया हुआ है। तो ये कमाल की टेक्निक है। और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, इसको एक अलग कलर प्रोवाइड कर देता हूँ ताकि आपको जब ये चेंज होगा तो ये आपको पता भी चलता रहेगा कि ये चेंज हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर इसे इस तरीके से मैं कर देता हूँ कुछ, ठीक है। अब ये देख सकते हैं यहाँ पर ये है, तो आप एक बार इसको गौर से देख लीजिए, 4 4 5 2 एंड 5 4 3 और फिर 3 8 0, यानी लास्ट में 3 8 0 आया हुआ है। तो अगर मैं यहाँ पर कुछ चेंजिंग कर देता हूँ, लाइक जैसे मान लीजिए इंडिया की पॉपुलेशन में थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ, एक अंक इंक्रीज कर देता हूँ, तो यहाँ पे 1 कर देता हूँ या 9 कर देता हूँ, कुछ इंक्रीज कर दिया तो यहाँ पे टोटल में भी इंक्रीज हो गया, तो यहाँ लास्ट में 15 आया हुआ है। आइए चलिए लिंक वाले सेल पे चलते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पर भी ये चीज़ें चेंज हो गई हैं। तो I hope कि ये बात समझ में आई होगी कि ये कैसे लिंक करते हैं पर्टिकुलर एक सेल को। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे शेयर करें। Thank you for watching this video.